तो एलो गाईज आप सभी का स्वागत थे फिर से मेरे एक और ने फ्रेश वीडियो में और भाई देखो ये जो वीडियो है ना ये वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ एक कोईशन पूछके आप सभी लोग से तो मुझे बताना नीचे चैट बॉक्स में और नीचे कमेंट करके बताना कि क्या आपने फ्री फायर वर्ल्ड सिरीज प्लेंज जो हमारा हुआ था उसमें एवन टू फॉर कैरेक्टर का इस्तिमाल आपने देखा था मुझे पता है कि ये चीज़ सुनके सब लोग मुझे बूलेंगे कि भाई हो ही नहीं सकता देखा ही नहीं है चांसे ही नहीं है क्यों होगा भाई एवन टू फॉर कैरेक्टर का इस्तिमाल तो वीडियो को एंड तक देखो पता चली जाएगा अगर आप चैनल पे नहीं आयों तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब क्यों कि या देखो मैं आपको बता दू कि ओवी 33 अपडेट जब आया था जो कि हमारे या नहीं आया उसमें हमारा जो ए वन टू फॉर कैरेक्टर था उसका जो स्किल था उसे कंप्लिटली चेंज कर दिय या गया था एंड एक ओवर पावर कैरेक्टर बना दिया था अब मैंने यह चीज बहुत पहले मेरे इंस्टागरम स्टोरी पर बताया था कि हो सकता है कि हमने वर्ल्ड सीरीज में देखने को मिले एवन टू फॉर कैरेक्टर का स्टिमार एंड कई ना कई आने वाले टेम प कर देना एंड चैनल पर नहीं आया तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब एगुलर फ्रीफायर इस्पोर्स कंटेंट के लिए एंड डिस्कॉर्ट का लिंक डेस्क्रिप्चर में तो जॉइन कर लो अगर आपको मेरे से बात करना है एंड इंस्टागरम पर भर भर के इस्पोर् पर रहता है और हमारी जू टीम है हाउस ओ ब्लड पाकिस्तान की टीम और हमारी टीम औल स्टार इस्पोर्स यहाँ पर उतरती है सेम एरिया पर जो कि था हमारा मांट विला और गॉल्फ कोर्स का एरिया में जब भी फाइट होता है तो बचना इजी होता है कोई भी प्लेयर यहाँ पर खेल रहे थे जहाँ पर उन्होंने क्या किया basically अपने तीन प्लेयर्स को यहाँ पर Mount Villa भेज दिया and एक प्लेयर उनका जो है लैंडिंग के टाइम पर नीचे उतर गया M60 था जो कि पीछे से cover दे रहे थे and जो बाकी तीन प्लेयर्स थे House of Blood के वो यहाँ पर rush कर रहे थे तीन 3v3 fight था और काफी अच्छे तरीके से यहाँ पर House of Blood के प्लेयर्स थे यहाँ पर तीन kills early stage में match के चौथवे minute में यहाँ पर ले लिया था जो कि यह काफी बढ़िया बात थी House of Blood को kills मिल चुके थे बट अब जो है उन्हें करना था rotation अब यहाँ पर House of Blood के प्लेयर्स का जो rotation था वो काफी easily हो जा था क्योंकि उनके पास यहाँ पर vehicles भी थी and जो zone extreme करना था तो उनका भी उन्हें कोई दिक्कत है वो easily यहाँ पर ब्राजरा जा सकते थे बट यहाँ पर जो दिक्कत थी वो थी All Star Esports के solo player को जो कि यहाँ पर query के side अकेले वहाँ पर token का इस्तिमाल करके बंदे को अपने teammates को यहाँ पर revive देने का कोशिश कर रहे थे अब basically यहाँ पर हुआ यह कि query है कैसा area जहाँ पर you know आपको अच्छे loot मिलती नहीं है tokens बहुत कम रहते हैं and SMO एक दो player maximum वहाँ पर loot करता है जादा से जादा कम से कम तो भाई उदर कुछ नहीं मिलता है अब ऐसे में होता है यह कि house of blood यहाँ पर के जो दो players थे Venom और यहाँ पर Kai वो यहाँ पर bike के साथ rotation ले रहते है and SMO उन्होंने यहाँ पर spot किया यहाँ पर all star e-sports के जो आखरी player थे अब यहाँ पर all star e-sports के आखरी player ने A124 character का इस्टिमाल किया जो कि मुझे पता शायद आपने observe नहीं किया तो चलो मैं आपको एक slow motion में clip दिखाता हूँ अब यहाँ पर आप दिखना कि जैसे ही दो players house of blood के Venom और Kai आते हैं all star e-sports के player अपना active skill को use करते ए A124 का यहाँ पर आपको दिखने को मिलेगा एक blue color का जो spar के वो निकलेगा जिससे basically हुआ यह कि जो house of blood के दो player थे उनका जो skill था जो उनका पूरा skill है चार skill वो काम करना बंद कर दिया जी हाँ काम करना बंद कर दिया वो chrono का इस्तिमाल नहीं कर सकते जो उनके पास हयातो character है वो उसका इस्तिमाल नहीं कर सकते मीशा का इस्तिमाल नहीं कर सकते कुछ भी इस्तिमाल नहीं करते इस्ट लेक एडम बन गए थे वो perfect use हमें देखने को मिला यहाँ पर A124 character का जो की all star e-sports के जो आखरी player थे ओत्मान उन्होंने use किया अब यहाँ पर शायद यह चीज़ा आपने observe नहीं कियाता अगर आपने यह चीज़ अब यह चीज़ा अब ही आप देख रहे हो तो भाई प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल पर अगर आप नहीं आया हो तो चैनल को कर लो subscribe regular free fire e-sports content के लिए और आपको भर भर के content मिलेगा world series खतम होने तो भाई फिर तो और भी अच्छे अच्छे content आएंगे Indian teams के ओपर भी हम लोग बात करने वाले हैं तो बस यहाँ चैनल को कर लो subscribe and यहाँ पर देखो बहुत बड़ा गलती किया house of blood के players में क्योंकि अगर आप देखोगे तो house of blood के जो players थे वो सिर्फ और सिर्फ एक अकेले player के लिए यहाँ पर अपना जो rotation था उसको उन्होंने छोड़ दिया देखो one way two fight था I know की easily हो सकता था बट कहीं ना कहीं यह चीज़े फिर भी आपको एक केल के चकर में आप एक कितने बड़े tournament में जिनका playing चल रहा है जहाँ पर आप काफी अच्छा ठीक ठाकी average performance दे रहे थे पिछले matches में तो यह चीज़ करना जरूरी नहीं बनता था यहाँ पर house of blood के players ने हाला कि house of blood के players यहाँ पर वापस से revive होते हैं और वीडियो यहाँ पर end नहीं होता है क्योंकि हमें देखने को मिलता है कि भाई जो all star e-sports के आखरी player थे वो यहाँ पर अपने players को revive दे चुके थे अब ऐसे में क्या हुआ कि all star e-sports के जो बाकी player थे वो यहाँ पर ब्राजिला side में चल गए थे यहाँ पर जो all star e-sports के बाकी के 3 players थे वो यहाँ पर ब्राजिला से वापस rotation लेते हैं मतलब जो ब्राजिला का 7 house रहता है इन्होंने वहाँ पर loot किया and बिना medikit बिना कोल चकर सीधे सीधे यहाँ पर गाडियों का इस्तिमाल करके उनके जो दो players थे वो यहाँ पर अपने अकेले players को जो कि shrink के अंदर खेल रहा है उसको यहाँ पर बचाने के लिए आते हैं and house of blood के players भी same as I करते हैं वो अकेला player को वापस से मारने के लिए वो भी यही चीज़ करते हैं म अब देखो basically होता है यह है कि house of blood के players जो है न वो अकेले player को यहाँ पर मारने के लिए आते हैं बट भाई also इस पूर्ट भी कम नहीं है वो लोग भी अपने players को बचाने के रहे गाडियों का इस्तिमाल करके यहाँ पर फटा फटा आते हैं and जो आखरी player थे न house of blood के जो की प पर मर गए थे and जो बाकी के दो player थे वो यहाँ पर एक ही option था भागने का house of blood के जो वीनम थे उनके पास तो भाई medikit भी नहीं था फिर भी वो यहाँ पर क्यों आए क्या उनका motive था मुझे कुछ समझ में नहीं आया and यह बहुत बड़ा गलती गलती यहीं पर भी खत्लम नह यहाँ पर try करते हैं कि भाई अपने players को revive दे यहाँ पर ताकि वो बज्जा एंड दिन बगे बाद में वो revive दे दे ले उसको जो किया है लेखो starting में मेरे को भी लगा कि ठीक हो सकता है बट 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 यह गलती भी आप कैसे कर सकते हो जब आपको पता है कि भाई MT विला पे एक टीम अल्रेडी अपने चार players को revive दे चुकी है और इसम में होता वही है जो कि मैंने expect किया था कि भाई हाउस और ब्लड के players जो बचे हुए दो players उनको भी यहाँ पर finish off कर दिया जाएगा हलाकि बहुत कम seconds के लिए यहाँ पर हाउस और ब्लड के players जो हैं यहाँ पर revive नही दे बाए अपने players को अपने जो बाकी के players को और यहाँ पर 4 kill मिल जाता है all star e-sports के players को हाउस और ब्लड के पूरी team यहाँ पर eliminate हो जाती आठवे position मतलब यार देखो इतने बरे tournament में एक kill के लिए सिर्फ आपकी पूरी team eliminate हो गए और जिस team के पिछे आप भाग रहते उनके य जहाँ पर basically A124 का skill यह है अभी भी इसका active skill है max होने पर अगर आप इसके use करते हो तो यह एक electromagnetic wave फिकेगा अपने enemy के उपर and जो भी enemy के उपर यह wave आ गिया वो 30 seconds तक उनके जो 4 skill रहेंगे वो उसे use नहीं कर पाएगा मतलब कि जो आपको दिखता है ना game में कि वो जो skill है वो चार जो कि यह तो सा light जलता है उसमें वो नहीं होने वाला चारो skill इसका बंद हो जाएगा and by seconds देखो 30 seconds मुझे नहीं पता है कि OB34 में इसको nerf किया है कि बफ किया है but OB33 का screenshot मैं आपको दिखा रहा हूँ तो यह था पूरा इसका skill इसके उपर मैं post भी दालूँगा एक updated version का जो कि OB34 का होगा अगर इसमें कुछ change आया है तो guys कुछ भी नहीं है आपको नीचे description में link है Instagram का जाओ जल्दी से follow कर लो and आपको बहुत कुछ उदर मिलता है eSports content